एक देन पहले नाखपुर स्टेशन तेलंगना एक्सप्रेस से चांसी में बंदुकी और जिन्दा कार्टूस मिलने के बाद रेलवे सुरक शाबल और अधिक सतर्क हो गया है। इसी केता है चलती ट्रेनों में जांच के दरान नाखपुर आर्पेफ और खुफिया शाखानी क्रवजर दिल ली जा रही जीटी एक्सप्रेस और एपे एक्सप्रेस में कुल 57 किलोग्राम का गांजाब पकड़ा है। इसके कुल कीमत पाच लाग सतर हजार रुपए आकिशारी है। सुभह सारे ग्यारा बचे प्लैटफॉर्म एक पर पहुची। ड्यूटी पर तैनाथ आर्पेफ जवान गडपलवार तथा धीरच राम की शिंदाया चांश करती हैं सकेंड क्लास एसी के कुछ एक में पहुची। वहां बर्थ 49 पर सफर कर रही रांकी रेटी को दो ट्रोफी बैक संदिगने लगे। उसने बताया कि वहां राम गुंडम से भोपाल जा रहे। बैक में रखे सामान की बारे में पूचने पर वर्ग खपरा गया। बैक खोल कर देखने पर उसमें 24 बंडलों में लगबग 27 किलोग्राम का जाम मिला। दिनाग 13 नो 2021 को समय लगबग साड़े 11 बजे ट्रेन नमबर 26 पंदरा जीटी एक्सप्रेस नागपूर इस्टेशन पर डूटी स्टाप राजिशगर पड़ुलवार और देरज गईया। दोनों ने चेक करते समय एवन कोच में 39 बरत पर एक यात्री जिसका नाम रांकी रेड़ी सुब्बा वेरी का स्वामी राज मुंद्रम अंधर प्रदेश का रहने वाला है और इसके पास से दो बैग ट्राली बैंक जिसमें से गाजा मिला जो 47 केजी के आसपास है जिसके अ आगे अभी किसी को देने वाला था उसका नाम तो भी इंक्वारी में खुला सा होगा लेकिन ये राज रामा गुंद्डम से बोपाल के लिए जा रहा था तो अभी जांच का विश है जैसे आगे जांच में बताए जाएगे 47 केजी गाजा है और ये 4 लाग 14 जार से कमाल है जो सीज किया गया है इस प्रकार ट्रेंग 02805 विशाखा पत्नम दिल्ली एपे एक्स्प्रस में आरपेफ नाकपुर की खुफिया शाखा ने 10 किलोग्राम गाजाब पकड़ा और एक आरूपी भी किरिफतार किया ये कारवाई भी इसी क्लास की बूगी में ही की गई आरपेफ कॉंस्टिवल भासकर ने सुचना भेजी कि एक ट्रेंग के कोच B2 में कूपा नमबर 01 T0 की सीट 3 और 4 के नीचे गांजा होने की संभावना है नाकपुर स्टेशन से ही CBI के सहानी वा करवड़े की अलावा ट्रेंग में चडगे इस बीच ट्रेंग रवाना हो गई जानकारी के नुसार जान स्ट्रीम बताएगे कोच में पहुची तो बहर 3 और 4 के नीचे एक बड़ी सी चादर में कुछ रखा हुआ था वहाँ खेतावाद बैठा हुआ था आरपेफ की पूचताच में उसने गांचा तसकरी की कभूली दी तुरंथी उससे गिरफ तार कर सारा माल जब्त करके जी आरपी के सुपरूरत किया गया उप्रोग दोनों कारवाईया वरिश्मंडल सुरेक्ष आयक्त आशतोष पांडी तथा ससी कूर्ट दोजी के मार्क दश्यन में पियाई आरेल मीना, पियाई एनली आदो, एसाई विकेप पटिल, आईपी चोक से, उमेश्यादो, हरिवंदर मंगल दीप, मनुझ धायगुडे आदी द्वारा पूरी की गई क्यामर पोसन अकलेश भारत वाज के साथ दिशाहटवार, बीसे न्यूज नागपूर